जब शाम को डिबेट चलती है टेलीविजन पर तो Aam Aadmi Party के साथ में मीडिया बंधु भी हमसे ये सवाल पूछते हैं कि क्या उनके एमएलए को तोड़ा जा रहा है। हम कोई किसी बात पर भी जवाब नहीं देंगे, क्योंकि प्रश्न पहले हमने खड़ा किया कि आपने शराब में घोटाला किया, उसके ऊपर में कोई जवाब नहीं देना और इसको पूरे मुद्दे को डाइवर्ट कर देना, ये अब Aam Aadmi Party ने अपना तरीका बना लिया है। हमारा उनसे सीधा सीधा प्रश्न है कि आपने जो कमेटी ने आपको सारी पॉलिसी रिकमेंड करी थी, आपने उसको क्यों नहीं माना, और जो एल वन का कमीशन था उसको आपने दो परसेंट से बारह परसेंट क्यों कर दिया। इस बात का आज तक किसी भी डिबेट पर कोई भी Aam Aadmi Party की कॉन्फ्रेंस में केवल ये दो परसेंट से बारह परसेंट क्यों किया, इस बात पर कोई जवाब आज तक ना किसी ने मांगा है, ना उन्होंने दिया है और ना वो देंगे, क्योंकि पॉलिसी में जो सबसे बड़ा करप्शन है वो केवल ये दो परसेंट से बारह परसेंट क्यों किया एल वन का, केवल यही सबसे बड़ा घोटाला है। इसके ऊपर उनके पास में कोई जवाब ही नहीं है। ये वही पार्टी है जो हर बात पर कागज दिखाने की बात करती थी, जो हर बात पर जन सर्वे कराने की बात करती थी, जो कहती थी कि अगर किसी मोहल्ले में ठेका खुलेगा तो वहां पे सारा मोहल्ला की मीटिंग होगी, उसके बाद में वो तय करेंगे कि ठेका खुलेगा या नहीं खुलेगा। मगर इन्होंने कोई कमेटी की बात नहीं मानी, ना कोई इन्होंने अपनी ही बात मानी। तो इसलिए ये आजकल बहुत या तो पिक्चर देख रहे हैं, रातों रात में स्क्रिप्ट बना देते हैं कोई भी। हमारे एमएलए जो है मिल नहीं रहे, उनका नाम भी नहीं बताते, कौन फोन नहीं, कौन फोन कर रहा है bjp वाला, उसका भी नाम नहीं बता रहे, मगर इनके कौन-कौन विधायक नहीं मिल रहे उनका भी नाम नहीं बता रहे। अगर ये उनका नाम बता दे तो हमारे कार्यकर्ता जो है उनके घर जाकर उनको ढूंढ के ले आए और हम खुद ही विधानसभा पहुंचा देंगे। क्योंकि जब दो हज़ार तेरह में हमारी बत्तीस सीटें आई थी और Aam Aadmi Party की अट्ठाईस सीटें आई थी, अगर उस समय हमारे ऊपर ये आरोप लगाते तब तो जनता मान भी लेती, जितनी बेखूबी से, जितने विश्वास के साथ में आज ये बोलते हैं, मगर आज जब हमारे केवल आठ विधायक हैं और इनके बासठ विधायक हैं, अगर पचास विधायक भी आ जाएंगे तो भी हमारी सरकार नहीं बनेगी। तो हमारे पांच विधायकों को जो है खरीद रहे हैं, दस को खरीद रहे हैं, इस बात में कोई दम ही नहीं है। तो हम कोई भी जो भी इनके प्रश्न है उसके बारे में तब तक नहीं बोलेंगे जब तक ये हमारे प्रश्नों का जवाब नहीं देंगे। हमारा एक अपना किसी व्यक्ति ने, एक मैंने पिक्चर देखी थी शोले, तो वो शोले का बहुत फेमस एक डायलॉग है, जब वो जय वीरू की शादी के लिए बात करने जाते हैं मौसी से, तो फिर वो उनसे पूछते हैं कि भाई अपना जो है कोई झूठ वूठ तो नहीं बोलता? तो बोलते नहीं, कोई ऐसा झूठ नहीं बोलता, बच्चों की कसम खा लेता है बस, जो है अन्ना जी को धोखा दे देता है, गाड़ी बंगला सिक्योरिटी ले लेता है, कांग्रेस से समर्थन लेकर सरकार बना लेता है, हमारे नेताओं पर झूठे आरोप लगाकर माफी मांग लेता है, और ज्यादा झूठ नहीं बोलता, बस इतना ही झूठ बोलता है। तो वो पूछते हैं विकास तो कराता है ना, विकास को अपना डेवलपमेंट तो करा रहे हैं। हाँ करा रहे हैं, अपने घर में, सरकारी घर में इक्कीस करोड़ का स्विमिंग पूल बना रहे हैं, और क्या विकास कराएंगे? यमुना, हाँ कोई अपना यमुना को साफ नहीं कराते हैं, दिल्ली को सबसे पॉल्यूटेड राजधानी बना देते हैं, एक भी नया स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल, स्टेडियम नहीं बनाते हैं, बाकी नेता हमारा अच्छा है। भाई शराब वराब तो नहीं पीता? ना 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 ना, बिल्कुल खुद नहीं पीता है, मगर हमारे बच्चों को पिलाता है। पच्चीस साल की उम्र को इक्कीस साल कर देता है। रात को तीन बजे तक रेस्टोरेंट खुले, ठेके खुले, उसके लिए परमिशन दे देता है। शराब माफियाओं के साथ मिलकर घोटाला करता है, जो ठेके की संख्या है उसको डबल कर देता है, बस और कुछ नहीं करता। नेता हमारा अच्छा है। भाई अपना राष्ट्रीय सुरक्षा का तो ख्याल करता है, अरे बहुत बड़ा देशभक्त है, केवल सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठा देता है कभी-कभी, और पाकिस्तान में इसकी बहुत तारीफ होती है, देश को दुनिया में बदनाम करता है, और दिल्ली में रोहिंग्यास को पानी बिजली मुफ्त मुहैया कराता है। नेता हमारा अच्छा है। भाई लोगों की स्वास्थ्य की चिंता तो करता है ना तुम्हारा Kejriwal. भाई लोगों की नहीं करता है, अपनी तो खूब करता है। जब से मुख्यमंत्री बना है पैंतीस किलो वजन बढ़ गया है, कोई हॉस्पिटल नहीं बनाया, कोविड में एक भी ऑक्सीजन कोई प्लांट नहीं लगाया। दिल्ली में तेईस हजार लोग जिस महीने मरे थे उसी दिन, उसी महीने में Excise Policy लेकर आए।
सारे मंत्रियों का इलाज अपोलो हॉस्पिटल में कराता है, सरकारी हॉस्पिटल में नहीं भेजता। दिल्ली में मोदी जी की आयुष्मान योजना को लागू नहीं करता, नेता हमारा अच्छा है। तो ये इनकी हाल हो गया है। आप इनसे केमिस्ट्री का सवाल पूछो, हिस्ट्री का जवाब देंगे। तो रातों रात में इनके एमएलओ को कौन अटैची में भरकर ले गया, कौन उनको बोरी में डालकर ले गया, कौन कहां ले गया, आप हमें बताइए Kejriwal जी। अगर आपका कोई एमएलए नहीं मिल रहा है, आप हमें बताइए, हम दिल्ली पुलिस में कंप्लेंट करके उसको घर से अपनी गाड़ी में लेकर आपकी विधानसभा में आपके घर तक पहुंचाएंगे, सुरक्षित पहुंचाएंगे। आप उसका नाम, मगर नाम तो बताना पड़ेगा, कौन आपको फोन कर रहा है वो तो बताना पड़ेगा। आज इन्होंने राजघाट को, एक अपना राजघाट जैसी पवित्र स्थान को गंदा कर दिया है। तो हमारे कार्यकर्ता आज वहां पर जाएंगे, वहां पे गंगा जल का छिड़काव करेंगे, क्योंकि वो हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी जो हमेशा शराब का विरोध करते थे, आज उधर जाकर कम से कम ये पश्चाताप करके ये तो बताएं कि उन्होंने कितने सैकड़ों करोड़ का घोटाला किया है, वहां पर जाके तो माफी मांग ले। मगर इनको इतनी शर्म नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं। इनको एक बात अच्छे से पता है कि Kejriwal जी को जो ये बार बार बोलते हैं Manish Sisodia जी दो तीन दिन में जेल में जाने वाले हैं, ये बात इनको अच्छे से पता है। और Manish Sisodia को ये बात अच्छे से पता है कि उसने फाइल पर साइन किए थे, चाहे ये जो मर्जी जितना मर्जी अच्छा ड्रामा कर लें, चाहे एक दूसरे को ऑस्कर के लिए नॉमिनेट कर दें, मगर इनका जेल जाना निश्चित है। इनको जेल जाने से कोई नहीं बचा पाएगा, क्योंकि जांच एजेंसियों के पास में सारे सबूत हैं, सारे गवाह हैं, सारी डील, सारी ट्रांजैक्शन कहां कहां कैसे कैसे हुई है, उनके पास में सारी रिपोर्ट है, इसलिए इनका बच पाना मुश्किल है। बहुत बहुत धन्यवाद। बिल्कुल, और तो कोई कारण नहीं है, क्योंकि आज उन्होंने जो दिल्ली में शराब माफियाओं के साथ में मिलकर जब दिल्ली में तेईस हजार लोग कोविड से मरे, उस महीने में ये Excise Policy लेके आते हैं और इनका सांसद राघव चड्ढा ये कहता है कि अगर मार्च में कोविड आ गया तो हमें क्या लेना देना, अगर लोग मर रहे हैं तो हमें क्या लेना देना, हम तो शराब की पॉलिसी लेकर आएंगे। अगर ऐसे लोग हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के समाधि पर जाएंगे तो निश्चित ही वो जगह अपवित्र हो गई है। इसलिए हम कार्यकर्ता मिलकर वहां पर जाएंगे, गंगा जल का छिड़काव करेंगे। धन्यवाद जी।
थोड़े दिन आप जरा इंतजार कर लीजिए, जब हमने जिसका नाम लिया था उसके ऊपर में जब होगा नोटिस जारी जांच एजेंसी द्वारा, उनको बुलाया जाएगा, तब सारा दूध का दूध और शराब का शराब हो जाएगा।